Hello everyone, this is Pooja Singh and welcome back to stock 24/7। तो हमेशा की तरह आपके लिए आपके ही काम की चीज लेकर आए हैं, तो इसलिए वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए। आप में से बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस थे, क्वारीज थी bajaj finance को लेकर, तो सोचा कि bajaj finance के सारे डाउट्स क्लियर किया जाए। क्वेश्चन क्या-क्या थे कि क्या bajaj finance में एड एक्यूमुलेट करने का सही टाइम है, फर्स्ट था ये। सेकंड, क्या हम फ्रेश एंट्री ले सकते हैं क्योंकि इतने सस्ते प्राइस पर मिल रहा है इतने फॉलिंग के बाद। थर्ड था क्वेश्चन कि bajaj finance और कितना गिरेगा। फोर्थ क्वेश्चन था कि क्या ये short term में हमें रिकवरी दे सकता है, यानी कि short term में प्रॉफिट मिल सकता है। तो ये चार क्वेश्चंस हैं, इन सभी के जवाब मैं आपको दूंगी। सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे bajaj finance को लेकर कि आपको क्या करना चाहिए, इस स्टॉक से रिलेटेड डिसीजन आपका क्या होना चाहिए। एंड अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो को बिना स्किप करे पूरा जरूर देखें। अभी देखिए, जब मैं वीडियो शूट कर रही हूँ 5900 प्लस ट्रेड कर रही है ये bajaj finance का जो स्टॉक प्राइस है, एंड इसमें 0.74% का राइज भी देखने को मिला है जब ये वीडियो शूट कर रही हूँ उस टाइम। इसके पहले ये 5900 से नीचे ही ट्रेड कर रही थी एंड इस टाइम अपने 52 वीक हाई से 27% करेक्शन में अभी भी है ये, यानी कि 6000 का लेवल अभी क्रॉस नहीं किया है जब मैं वीडियो शूट कर रही हूँ। इसके साथ ही आपको बता दूं कि वैल्यूएशन इसका जो हाई था पहले, अब ये एवरेज वैल्यूएशन पर आ चुकी है। स्टॉक का जो प्राइस है बहुत सस्ता हो गया है पहले के कंपैरिजन में, तो ये एक प्लस पॉइंट हो जाता है जो फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं उनके लिए। लेकिन यहाँ पर भी एक चीज क्लियर कर दूं कि इसका जो बीटा है अभी भी हाई है, 1.46 है, जो ये इंडिकेट करता है कि इस स्टॉक में वॉलेटिलिटी अभी भी बहुत ज्यादा है, यानी कि जो मूवमेंट है प्राइसेस के ये आपको अप डाउन बहुत ज्यादा अभी भी देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही पॉजिटिव स्टॉक है, long term के लिए कमाल का स्टॉक है, फाइनेंस सेक्टर से है, ग्रोथ भी अच्छा हमें देखने को मिलेगा, स्ट्रॉन्ग कंपनी है, क्वालिटी वाली कंपनी है। लेकिन फॉलिंग की अगर मैं बात करूं तो ऑलरेडी 19% से अपना मार्केट कैपिटलाइजेशन इसने घटाया, जिसकी वजह से स्टॉक का प्राइस अंडर परफॉर्म रहा एंड कुछ ब्रोकरेज फर्म्स ने सेलिंग प्रेशर देते हुए सेलिंग का इंडिकेशन दिया, जिस वजह से ताबड़तोड़ बिकवाली हुई। एंड ये तो आप जानते ही होंगे कि जब भी किसी स्टॉक में सेलिंग का इंडिकेशन मिल जाता है एंड ताबड़तोड़ बिकवाली होती है तो बिना मूड के भी स्टॉक के प्राइसेस फॉल होते हैं। एंड ये टारगेट कहाँ तक दिया गया था, 6000 तक, एंड ये जस्ट उसी के आसपास ट्रेड कर रही है। एंड आपको यहाँ पर मैं कुछ क्लियर करना चाहती हूँ कि देखिए, एक तो स्टॉक सस्ता हो गया है एंड सस्ता स्टॉक हमेशा long term वालों के लिए तो मौका होता है, अपॉर्चुनिटी होती है। जिन्होंने हाई प्राइस पर बाय किया है उनके लिए एड अकोमुलेट का मौका होता है, एवरेजिंग कर सकते हैं अगर अच्छा स्टॉक है तो। एंड bajaj finance के लिए कोई डाउट नहीं है। इसके साथ ही जो फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं तो आप 6000 प्लस पर, 7000 प्लस पर भी बाय करने के लिए तैयार हैं। आप में से बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने 7000 प्लस पर भी बाय किया होगा। तो महंगे खरीदने से अच्छा है कि स्टॉक सस्ता मिल रहा है तो थोड़ा रिस्क लेकर सस्ते प्राइस पर ही क्यों ना इसे बाय करें, क्योंकि short term में भी रिकवरी हमें बिल्कुल मिल सकती है, बस जरा सी पॉजिटिविटी की देरी होती है। लेकिन जैसे कि एक कहावत है कि आधी जानकारी हमेशा ही खतरनाक हो सकती है, तो सिर्फ सुनकर इन्वेस्ट करना आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है जो बिगनर्स होते हैं। आपको ये पता होना चाहिए फंडामेंटल्स तो जान ले कि कंपनी अच्छी है, लेकिन साथ में हमें लेवल्स भी पता होने चाहिए कि एंट्री कब लेनी है, फ्रेश एंट्री, एड अकुमुलेट किस प्राइस पर करना है। ऐसा थोड़ी है कि हर 50 पॉइंट पर ऐड करते चलो, एक्युमुलेट करते चलो। ऐसा थोड़ी है कि स्टॉक बस गिर गया तो खरीद लो, सस्ता मिल रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। हमें लेवल्स जानने होते हैं चार्ट के बेसिस पर, क्या सपोर्ट है, क्या रेजिस्टेंस है। अगर हम एंट्री लेते हैं तो एडिंग कब करना बेहतर होगा, एवरेजिंग करना किस प्राइस पर बेहतर होगा, फ्रेश एंट्री लेते हैं तो कितना टारगेट रख सकते हैं एंड स्टॉक का प्राइस और कितना गिर सकता है। यानी कि हमने अगर इस प्राइस पर ले लिया तो और कितनी फॉलिंग हमें देखने को मिल सकती है, जहां एड अकुमुलेट करके हम अपना रिस्क कम कर सकते हैं एंड प्रॉफिट हम कितना एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ये सारी चीजें चार्ट के बेसिस पर जाना बहुत जरूरी होता है इन्वेस्टमेंट करने के लिए, शॉर्ट टर्म के लिए भी, long term के लिए भी। एंड इसके लिए चलिए हम चलते हैं अपने चार्ट पर। चलिए आ गए हैं हम अपने चार्ट पर। एंड अभी शॉर्ट टर्म के लिए देखते हैं, इसलिए मैंने 45 मिनट का टाइम फ्रेम यूज किया है। अभी स्टॉक के प्राइस में जो है अच्छा खासा बाइंग इंडिकेशन मिला है, यानी कि शॉर्ट टर्म राइज मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। यहाँ पर स्टॉक का जो प्राइस है 5870 पर अच्छा खासा सपोर्ट था, जहां से रिवर्सल हमें देखने को मिला है। शॉर्ट टर्म की मैं बात कर रही हूँ, तो जिसने भी यहाँ पर एड अकोमुलेट किया है उसे अच्छा खासा प्रॉफिट मिल रहा होगा। तो अभी देखिए हमें जो राइज है, जो टारगेट है, हमें आराम से फर्स्ट टारगेट 6140 का देखने को मिल सकता है। इस प्राइस तक का ये टारगेट हमें अभी हमें देखने को मिलेगा। एंड इस टारगेट को, इस रेंज को अगर क्रॉस करिए तभी हमें अगला टारगेट देखने को मिलेगा, जो होगा हमारा 6400 तक हम मानकर चल सकते हैं, यानी कि ये टारगेट हमें मिल जाएगा आगे। अभी दो लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं bajaj finance में। अगर राइज होती है तो 6130 का प्राइस जो अभी अच्छा खासा यहाँ तक टारगेट मिल जाएगा, एंड इससे क्रॉस करती है तो 6400 का टारगेट रखकर हम चल सकते हैं। इन जस्ट शॉर्ट टर्म की मैं बात कर रही हूँ। वहीं अगर मैं long term की बात करूँ तो वीकली टाइम फ्रेम पर इसे हम देखते हैं एंड स्टॉक का जो अच्छा खासा सपोर्ट एरिया है 5400 का लेवल है, यानी कि अगर long term के लिए स्टॉक में बने रहना चाहते हैं तो 5400 के लेवल पर ब्लाइंडली एड एक्युमुलेट करना आप फायदे में रह सकते हैं एंड बहुत ही अच्छा लेवल होगा वो। एंड अभी अगर मैं लंबे टाइम फ्रेमिंग की बात करूं तो 6500 का ये जो लेवल है इसको ब्रेक करती है तो ही हमें बड़ा टारगेट long term के लिए मिलेगा एंड 6500 के लेवल को क्रॉस करती है तो हमें अगला टारगेट 7500 का देखने को मिल सकता है। मैं long term की बात कर रही हूँ, अगर long term के लिए इस स्टॉक के कुछ लेवल्स जाना चाहते हैं तो 5400 पर एडिंग एक्युमुलेटिंग बहुत ही कमाल की होगी एंड अभी 6500 का टारगेट आपको देखने को मिल सकता है एंड 6500 के लेवल को ब्रेक करती है, मैं long term की बात कर रही हूँ, तो 7500 का लंबा टारगेट हमें रखकर चलना है फॉर long term. वैसे भी स्टॉक बहुत अच्छा है, एडिंग एक्युमुलेटिंग करके अगर आप चलते हैं तो शॉर्ट टर्म में भी अच्छा मुनाफा मिल सकता है आपको एंड long term के लिए भी स्टॉक बहुत ज्यादा अमेजिंग है। बस ज्यादा से ज्यादा आपको एक या दो एडिंग एक्युमुलेटिंग करके चलनी है। तो quality stock है, मुझे लगता है कि अपॉर्चुनिटी ही है सस्ते प्राइस पर ऐसे स्टॉक को फोकस करना। हो सकता है थोड़ा टाइम लगे रिकवरी में, लेकिन स्टॉक बहुत ही अच्छा है फॉर long term. इसके साथ ही आपको बता दूं कि आप में से बहुत सारे लोग हैं ब्रोकरेज के लिए काफी परेशान हैं, पूछ रहे हैं कि ऐसा कोई प्लेटफॉर्म है जो ब्रोकरेज चार्जेस हमसे जीरो लगे। तो यहाँ पर मैं बहुत ही अच्छा एक प्लेटफॉर्म बता रही हूँ। अगर आपके पास पैसे कम हैं तो भी आप ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ज़्यादा पैसे से ट्रेड इन्वेस्ट कर सकते हैं, यानी कि प्रॉफिट ज़्यादा अर्न कर सकते हैं। यानी कि अगर आपके पास सिर्फ बीस हजार भी रुपए हैं तो आप एक लाख तक का ट्रेड इन्वेस्ट कर सकते हैं। कैसे? इसके लिए एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है एम स्टॉक। एम स्टॉक क्यों बेहतर है, मैं एम स्टॉक क्यों प्रेफर कर रही हूँ, पहले इसके बारे में आप समझ लीजिए, जान लीजिए। एक तो देखिए नौ से दस महीनों में इन्होंने काफी ट्रस्टेड यूजर्स अपने बना लिए हैं, क्लाइंट्स बहुत ही ट्रस्टेड इन्होंने बना लिया है, बहुत ही बेहतर परफॉर्म दिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कि वन लाख प्लस यूजर्स हैं इनके ट्रस्टेड, वो भी, इसलिए चार करोड़ प्लस ट्रेड यहाँ पर हो रहे हैं, सेवेंटी थ्री परसेंट इनके एक्टिव क्लाइंट्स हैं and hundred crore plus MTF books भी अवेलेबल आपको मिलेगी। यानी कि हर थर्टी सेकंड में एक क्लाइंट इनसे जुड़ रहे हैं, इतना अच्छा ट्रस्ट ये अपना बना रहे हैं इतने बेहतर परफॉर्मेंस के साथ। इसके साथ ही आपको यहाँ पर मार्जिन ट्रेडिंग फैसिलिटीज मिलेगी, स्टॉक्स में, future options, currencies, mutual fund and IPOs में भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जीरो ब्रोकरेज है, यानी कि अगर आप एक ट्रेडर हैं, इन्वेस्टर हैं या फिर स्कैल्पिंग करते हैं तो आपको ब्रोकरेज देने की जरूरत नहीं है, चार्जेस यहाँ पर जीरो है एंड कोई हिडन चार्जेस आपसे नहीं लिया जा रहा है। एंड आप कितना चार्जेस बचा सकते हैं ये जानने के लिए मैं आपको यहाँ पर इनके ब्रोकरेज कैलकुलेटर पर लेकर जाती हूँ, जिससे कि आपको क्लियर पता चल जाएगा कि आप कितना ब्रोकरेज अपना बचा सकते हैं। चलिए, जैसे कि आप ऑप्शन करते हैं, मान लीजिए ट्वेंटी ब्रोकरेज पर ऑर्डर हमने माना एंड नंबर ऑफ ट्रेड हमने ट्वेंटी कर ली। खास करके जो स्कैल्पिंग करते हैं ना, एक दिन में वो एक मिनट के टाइम फ्रेमिंग पर ट्रेड करते हैं, पांच मिनट के टाइम फ्रेमिंग पर ट्रेड करते हैं, मैं खुद भी करती हूँ, तो एक दिन में बीस प्लस ट्रेड हो जाते हैं एंड उसके चार्जेस बहुत ज्यादा आते हैं। अगर आप सच में इस चीज से परेशान होना तो एम स्टॉक पर आप बहुत ज्यादा ब्रोकरेज अपनी सेव कर सकते हो। अब आप देख सकते हैं जैसे कि आप ऑप्शन कर रहे हैं तो यहाँ पर लगभग एक लाख यानी कि नाइन्टी सिक्स थाउजेंड तक आप अपना ईयरली सेविंग कर सकते हैं एम स्टॉक प्लेटफॉर्म का यूज करके। एंड वही ये ऑप्शन की मैं बात करूँ, वहीं इक्विटी एंड Delivery की अगर मैं बात करूँ तो मैं ट्वेंटी रुपीज ही ब्रोकरेज पर ऑर्डर मानती हूँ एंड नंबर ऑफ ऑर्डर्स भी मैं ट्वेंटी मानती हूँ। तो इक्विटी एंड Delivery में आप वन लाख नाइन्टी टू थाउजेंड यानी कि लगभग दो लाख तक अपनी सेविंग आप कर सकते हैं ईयरली बेसिस पर। तो ये बेनिफिट आपको एम स्टॉक पर मिल जाएगा। इस तरीके से आप अपने ब्रोकरेज को सेव कर सकते हैं, जो कि और किसी प्लेटफॉर्म पर आपको इतना ब्रोकरेज सेविंग नहीं मिलेगा, इसलिए एम स्टॉक पर ब्रोकरेज बहुत ज्यादा बच जाता है। तो इसके लिए ये प्लेटफॉर्म बहुत ही अमेजिंग है। इसके साथ ही आपको बता दूं, अभी जस्ट मैंने आपको बताया एमटीएफ फैसिलिटीज के बारे में कि एमटीएफ फैसिलिटीज क्या होता है कि अगर आपके पास बजट कम है तो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज जैसे कि मान लीजिए है, तो आप एक लाख तक का ट्रेड इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये फैसिलिटीज आपको सिर्फ एम स्टॉक प्रोवाइड करा रहा है, ये कहीं भी नहीं है। मार्जिन जो है आपको फिफ्टी परसेंट या फिर सेवेंटी परसेंट तक अदर मिल जाता है अदर प्लेटफॉर्म पर, लेकिन एटी परसेंट तक मार्जिन आपको कोई भी प्लेटफॉर्म प्रोवाइड नहीं कराता है। एंड इसके लिए इंटरेस्ट रेट भी काफी उनके हाई होते हैं, लेकिन एम स्टॉक जो है सेवन पॉइंट नाइन नाइन परसेंट का लोएस्ट इंटरेस्ट रेट पर आपको ये ई मार्जिन फैसिलिटीज आपको दे रहा है। यहाँ आप चेकआउट कर सकते हैं।
मैं अगर अदर ब्रोकर से कैलकुलेट करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो अदर ब्रोकरेज हैं ये आपसे 12.05% का इंटरेस्ट रेट लेते हैं। इसके साथ ही ब्रोकरेज चार्ज आपसे 2000 तक लेते हैं, ठीक है। एंड एनुअल इंटरेस्ट अमाउंट जो है आपका चार लाख अस्सी हजार तक हो जाता है। लेकिन वहीं पर एम स्टॉक पर ये जो इंटरेस्ट रेट है 7.99% है, सबसे लोएस्ट है एंड ब्रोकरेज चार्जेस नहीं है। ई मार्जिन के लिए आपको ब्रोकरेज चार्जेस नहीं देने हैं। एंड इसके साथ ही जो एनुअल इंटरेस्ट अमाउंट है तीन लाख उन्नीस हजार छह सौ तक आपका होगा। यानी कि ओवरऑल जो है आप एम स्टॉक पर one lakh sixty two thousand four hundred तक अपनी सेविंग कर सकते हैं। तो ये बेनिफिट आपको कमाल का यहाँ पर मिल सकता है। यहाँ पर मैं आपको कुछ रीजंस बताती हूँ ई मार्जिन फैसिलिटीज के कि एम स्टॉक पर आपको क्या-क्या मिल जाता है बेहतर जो अदर प्लेटफॉर्म पर अदर इंडस्ट्री में आपको नहीं मिलेगी। जैसे कि देखिए यहाँ पर जो इंटरेस्ट रेट है 7.99% है एंड मैक्सिमम 9.49% है, लेकिन अदर इंडस्ट्री आपसे अप टू 18% लेती है। अब आप सोच सकते हैं कि कितना ज्यादा है। उसके साथ ही प्लेजिंग की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर प्री प्लेजिंग का आपको ऑप्शन मिलता है एम स्टॉक पर, लेकिन अदर इंडस्ट्री में पोस्ट प्लेजिंग मिलता है। ये बेनिफिट आपको मिल रहा है। साथ में प्लेजिंग चार्जेस जो है एम स्टॉक सिर्फ बारह रुपए आपसे चार्ज कर रहा है एंड जो अदर इंडस्ट्री है आपसे ट्वेंटी नाइन रुपीज लेती है। इतना डिफरेंस है। होल्डिंग पीरियड की बात करूं जो ये बहुत ही अमेजिंग है एम स्टॉक पर, आपको अनलिमिटेड टाइम पीरियड मिल रहा है एंड अदर्स जो है आपको 365 डेज का ही देते हैं, तो अनलिमिटेड टाइम पीरियड यहाँ पर होल्डिंग पीरियड आपको मिल रही है। नंबर ऑफ स्क्रिप्ट्स की अगर मैं बात करूं तो अदर इंडस्ट्री जो है 200 900 स्क्रिप्ट्स यानी कि स्टॉक्स में आप एमटीएफ फैसिलिटीज का बेनिफिट ले सकते हैं, लेकिन आप 700 प्लस स्क्रिप्ट्स आपको मिलती है एम स्टॉक पर, यानी कि 700 प्लस स्टॉक्स में आप एमटीएफ का बेनिफिट लेकर चल सकते हैं। फंडिंग की बात करूं तो जैसे कि आपको बताया था कि 50% 70% अदर्स ब्रोकरेज आपको देते हैं, अदर ब्रोकर्स आपको देते हैं, लेकिन यहाँ पर एम स्टॉक आपको अप टू 80% तक फंडिंग दे रहा है। सब्सक्रिप्शन चार्जेस जीरो है एंड अदर प्लेटफॉर्म पर आपको 10,000 तक भी पे करना पड़ रहा है, कोई हिडन चार्जेस नहीं है एंड अदर्स जो है कई तरीके से हिडन चार्जेस आपसे ले लेते हैं। तो ये सारे बेनिफिट आपको मिलेंगे। इसके साथ ही जीरो ब्रोकरेज है एंड सिर्फ 3 क्लिक में आपका जो प्रोसेस है एग्जीक्यूट हो जाएगा एमटीएफ प्रोसेस। इसके साथ ही आप अपने एमटीएफ पोजीशंस को ट्रैक कर सकते हैं। इसके साथ ही आपका जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है ये भी इंक्रीज होता रहेगा। तो ये बेनिफिट आपको मिलेगा एम स्टॉक पर, जो कि और किसी प्लेटफॉर्म पर नहीं है। इतना बेहतर ई मार्जिन फैसिलिटीज और कोई प्लेटफॉर्म आपको प्रोवाइड नहीं करा रहा है। अब इतनी सारी फैसिलिटीज आपको मिल रही है तो बिल्कुल ही प्राइसिंग के बारे में आपके माइंड में आया होगा कि इनका प्लान क्या है। तो चलिए मैं आपको प्लान्स बता दूं। वैसे तो जीरो ब्रोकरेज है फॉर लाइफ टाइम, लेकिन इनके दो प्लान्स हैं मिलेंगे आपको, जिसे जानना बहुत ही जरूरी है। सबसे पहला इनका प्लान है 149 का, लेकिन अगर आप 149 का प्लान लेते हो तो डिलीवरी में, Mutual Fund में एंड IPO के लिए आपको कोई चार्जेस नहीं देने हैं, फॉर लाइफ टाइम ये फ्री है। लेकिन वहीं पर Intraday में FnO एंड करेंसीज के लिए आपको ट्वेंटी रुपीज चार्जेस देने होंगे। एंड वही ट्रिपल नाइन का प्लान अगर आप लेते हो तो चाहे FnO हो, Mutual Fund हो, चाहे Intraday हो, फॉर लाइफ टाइम फ्री होगा। तो मुझे लगता है कि ये बेटर ऑप्शन है कि 149 का प्लान ना लेकर हमें ट्रिपल नाइन का प्लान लेना चाहिए।
क्योंकि ये लाइफ टाइम के लिए हर चीज़ फ्री हो जाएगी, कोई चार्जेस आपको नहीं देने होंगे एक्स्ट्रा एंड कोई हिडन चार्जेस भी इसके अलावा नहीं है। लेकिन इसके साथ ही यहाँ पर एक ऑप्शनल है, वो मैं आपको बता देती हूँ। जैसे कि एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस जो है ब्रोकर्स लेते हैं, अदर प्लेटफॉर्म्स भी आपसे लेते हैं, लेकिन यहाँ पर अगर आप 149 का प्लान लेते हो या फिर एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस आप फ्री नहीं कराते हो तो एवरी क्वार्टर आपको 120 रुपीज चार्जेस देने होंगे। लेकिन वही आप इस ट्रिपल नाइन के प्लान के साथ एक और ट्रिपल नाइन का प्लान ले लेते हो तो जो एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस है ये भी फॉर लाइफ टाइम फ्री हो जाएगी। यानी कि ये बस ये दो प्लान के साथ ना लाइफ टाइम के लिए आपको कोई चार्जेस नहीं देने होंगे। तो ये दोनों प्लान मुझे लगता है कि सबसे बेटर है। यहाँ पर जो ब्रोकरेज है ये अदर इंडस्ट्री के साथ आप कैलकुलेट करोगे तो क्लियरली आपको नजर आएगा कि चाहे Delivery हो, Intraday हो, फ्यूचर हो, एमटीएफ हो, ऑप्शन, करेंसीज, Mutual Fund, यानी कि ऑल ओवर जो है जो फुल सर्विस ब्रोकर्स हैं ये आपसे अप टू 0.55% का चार्ज लेते हैं। जो डिस्काउंटेड ब्रोकर हैं ये भी अप टू ट्वेंटी रुपीज आपसे ले लेते हैं, लेकिन जो एम स्टॉक है आपसे जीरो चार्जेस ले रहा है, कोई हिडन चार्जेस या नहीं है। आप देख सकते हो ब्रोकरेज चार्जेस आप बहुत ज्यादा बचा सकते हो। यहाँ भी आप देख सकते हो इनकी जो लिस्ट है कि कौन कौन से चार्जेस ये ले रहे हैं, यानी कि कोई हिडन चार्जेस नहीं है, जो भी चार्जेस है यहाँ पर इंक्लूडेड ऑलरेडी, तो आप चेकआउट कर सकते हो। तो इसीलिए एम स्टॉक प्लेटफॉर्म बहुत अच्छा है, चाहे ट्रेडिंग के लिए चाहे इन्वेस्टमेंट के लिए, एंड ये ट्रस्टेड भी है क्योंकि 25 इयर्स का इनके पास एक्सपीरियंस है। एंड इसके साथ ही आपको बता दूं कि 5 कॉन्टिनेंट्स तक फैले हुए हैं and one of the largest platform है इन द एशिया. इसलिए एम स्टॉक प्लेटफॉर्म बहुत ही अमेजिंग है। तो अगर इसलिए आपको एक बार जरूर ही ट्राई करना चाहिए एम स्टॉक प्लेटफॉर्म को, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट सेक्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है। तो आप जाइए, ऐप को डाउनलोड कीजिए एंड एक बार जरूर ट्राई कीजिए इसको। एंड इतनी सारी फैसिलिटीज आपको मिल रही है जो और किसी प्लेटफॉर्म पर नहीं है, इसलिए एम स्टॉक को ट्राई करना बनता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.